Hello everyone, my name is Nikhil and welcome to the channel. आज के वीडियो SSC MTS के नोटिफिकेशन के ऊपर है। फाइनली एक महीने के डिले के बाद निकल चुका है हमारा नोटिफिकेशन और आज के इस वीडियो में डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं हम लोग इसके ऊपर। बहुत गुड न्यूज़ है, 8000 से ऊपर हमारे पास यहाँ वैकेंसी आई हुई है, जो कि पिछले बार के कंपैरिजन में सात गुना आप समझ के चलो ऑलमोस्ट है, छः गुना सात गुना वैकेंसी आई हुई है। हवलदार के पोस्ट में तो दस गुना इंक्रीमेंट है। तो बहुत ही खूबसूरत बात है आज के इस नोटिफिकेशन के ऊपर। कट ऑफ आपको कम भी देखने को मिलेगा। आइए हम लोग वीडियो को देखना स्टार्ट करते हैं डिटेल में। मैं एक वीडियो और बना चुका हूं एमटीएस के ऊपर, जिसमें बहुत सारी चीज़ों के ऊपर डिटेल में डिस्कशन किया हुआ था। तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ नोटिफिकेशन के ऊपर होगा, डिटेल में चीज़ें देखनी होंगी तो आपको वो वीडियो देखना पड़ेगा, उसके लिंक मैं दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में। इन सारे पॉइंट्स में से मोस्टली के ऊपर पिछले वीडियो में बात हो गया था, जो नहीं हुआ था नोटिफिकेशन की चीज़ें वो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं डेट से। डेट की बात करें तो सत्ताईस छः से यानी सत्ताईस जून से इसका नोटिफिकेशन निकल चुका है, अप्लाई कर सकते हो। इकतीस जुलाई इस फॉर्म को भरने का लास्ट डेट है और आपकी फीस पेमेंट करने के लिए एक दिन आपको एक्स्ट्रा मिला है, यानी एक अगस्त तक आप अपनी फीस पेमेंट कर सकते हो। आपसे अगर फॉर्म भरते वक्त कोई गलती हो जाती है तो 16 अगस्त से 17 अगस्त एक दिन का आपको समय मिलेगा अपने उस गलती को सुधारने के लिए। अक्टूबर एंड में या फिर नवंबर के स्टार्टिंग में आपका एग्जामिनेशन भी हो जाएगा, सिंगल एग्जामिनेशन है यहाँ पे। और ये आपका मोबाइल नंबर है, अगर आपको कोई डाउट बचता है इस वीडियो को देखने के बाद भी तो ये नंबर है एसएससी का, आप कॉल करके चीज़ें पूछ सकते हो। यहाँ पे एप्लीकेशन फीस की बात करें तो सौ रुपये एप्लीकेशन फीस किसके लिए? सिर्फ और सिर्फ लड़कों के लिए है, जो कि जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं। फीमेल किसी भी कैटेगरी की हो तो फीस है, और मेल फीमेल कोई भी हो, एससी एसटी फिजिकली हैंडीकैप तो आपके लिए भी यहाँ पर फ्री है। और आप फॉर्म भर रहे होगे, आपसे गलती हो जाएगी तो बताया था ना, करेक्शन का फॉर्म भरोगे तो आपसे दो सौ रुपये लिया जाएगा करेक्शन के लिए। अगर आपसे गलती दोबारा हो जाती है, आप फॉर्म को थर्ड टाइम भर रहे हो तो पाँच सौ रुपये आपको लगेगा फीस, एक्स्ट्रा लगेगा ये आपका सौ रुपये के ऊपर। एज की क्राइटेरिया देख लेते हैं। एज की क्राइटेरिया देखा जाए तो यहाँ पर दो तरीके का फॉर्म है, एक 18 से 25 साल के बीच का, एक 18 से 27 साल के बीच का। आपकी एज की कैलकुलेशन 1 अगस्त 2024 तक से की जाएगी, एज ऑन 1 अगस्त। और इसके अंदर जो हवलदार वाली आपकी पोस्ट है उसके अंदर 18 से 27 वालों के अंदर ही है। एमटीएस की सारी पोस्ट 18 से 25 वाली एज क्राइटेरिया में है, कुछ पोस्ट यहाँ पर भी आपकी है, कुछ डिपार्टमेंट्स के अंदर यहाँ पर भी है। फॉर्म आप भर रहे होगे ना तो उसके अंदर लिखा आ जाएगा, आपको अपने आप ही दिख जाएगा फॉर्म भरते वक्त, ठीक है। और यहाँ पे एग्जैक्टली डेट भी मेंशन है, किस डेट से किस डेट के बीच में आपका काउंट होगा। रिलैक्सेशन भी है, तीन साल पाँच साल जो S C S T O B C जैसे मिलता है सेम रिलैक्सेशन यहाँ पे आपको मिलने वाला है। वैकेंसी के ऊपर आ जाते हैं भाई, क्या वैकेंसी में इंक्रीमेंट है आपके सामने है। 2024 में 8326 वैकेंसी आई हुई है। अब इसके अंदर ब्रेकअप नहीं दिया गया, ऊपर से वैकेंसी बढ़ने के भी चांसेस दिख रहे हैं। 2023 की बात करें तो मात्र 1500 वैकेंसी थी, मैंने आपको बताया ना, बहुत अच्छा खासा इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल रहा है। 2022 में आपका, इसलिए आपका 23 का कट ऑफ आप देखोगे ना, आप सोच नहीं सकते कट ऑफ कैसा है, ऑलमोस्ट फुल मार्क्स आपको लेके आना था 2023 में, लेकिन 22 के हिसाब से आपका ऑलमोस्ट कट ऑफ रहेगा, स्पेशली हवलदार का। आपका लगभग साढ़े बारह हज़ार पोस्ट 2022 में निकली थी, 21 में 7,000, 3,900 और 19 में 9,000। तो आपका कट ऑफ डेफिनेटली दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस से नीचे ही जाएगा, कोई सवाल ही नहीं उठता कि ना जाए, जो कि बहुत ही अच्छी खबर है।
वैकेंसी के बाद देख लेते हैं। हाँ, ये आपका देख लो, लास्ट ईयर के नोटिफिकेशन में ऐसा लिखा आया था 360 आपका हवलदार की पोस्ट थी, एमटीएस की 1100 थी। इस बार का देखिए 1100 से सीधा 4800 है, लेकिन हवलदार देखिए 360 से सीधा 3400 है, ऑलमोस्ट 10 गुना आपकी पोस्ट हो गई है। तो जो लोग हवलदार वाले पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे होंगे उनके लिए तो भाई गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे कट ऑफ आपको कम देखने को मिलेगा। पोस्ट देख लिया हमने, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर आ जाते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की भी काउंटिंग आपकी 1 अगस्त 2024 से होगी। कोई भी टेंथ पास बच्चा इस फॉर्म को भर सकता है। टेंथ में आपके क्या परसेंटेज थे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप फेल हो के पास हुए, टेंथ में आपका स्टेट बोर्ड था, सीबीएसई था, किसी चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता। 33% हो, 93% हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई भी मीडियम से आपने किया हो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, कोई एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट नहीं है। हाँ, करस्पॉन्डेंस वाले बच्चे जो पत्राचार से टेंथ पास किए हैं वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो कुछ भी एक्स्ट्रा क्राइटेरिया यहाँ पर नहीं है आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर। तो क्लियर हो गया ये भी आपका। हाँ, एक फिजिकल क्राइटेरिया है, सिर्फ और सिर्फ हवलदार वाली पोस्ट के लिए क्राइटेरिया है, जो कि मैं यहाँ लाइन खींच देता हूँ। नीचे वाला आपका क्राइटेरिया है और ऊपर वाला आपका टेस्ट है। एक टेस्ट होगा ऊपर, वो बताऊंगा थोड़ी देर में। पहले क्राइटेरिया देख लीजिए। हाइट का क्राइटेरिया है मेल के लिए 157.5 और चेस्ट आपका होना चाहिए 81 सेंटीमीटर मिनिमम और 5 सेंटीमीटर फुल के 86 सेंटीमीटर हो जाए, वो 5 सेंटीमीटर फूलना चाहिए। फीमेल के लिए 152 सेंटीमीटर मिनिमम चाहिए और 48 केजी आपका वेट चाहिए। चेस्ट का रिक्वायरमेंट यहाँ पर नहीं है, लड़कों में वेट का रिक्वायरमेंट कोई नहीं था। और जो आपका आप गोरखा हो, ट्राइब हो, तो आपका हाइट अगर कम भी है तो आपका काम चल जाएगा, वो रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल रहा है। और ये वॉकिंग करना होता है 1600 मीटर आपके 15 मिनट में और 1 किलोमीटर 20 मिनट में आपको फीमेल के लिए करना पड़ता है, ठीक है, जो कि बहुत ही नॉर्मल है, उतनी बड़ी बात नहीं है, कोई भी कर लेता है। मैं ही कर लूँगा इसको तो अभी भी चले जाऊँगा तो, तो इतनी बड़ी बात नहीं है। तो ये आपका क्राइटेरिया भी हो गया और टेस्ट भी आपको पता चल गया। क्या फाइनल ईयर के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं? 1 अगस्त कट ऑफ है 2024, आपका एजुकेशन हो, एज हो, किसी भी चीज़ के लिए। अगर तब तक आप ग्रेजुएट हो जाते हो या होने वाले हो, आपको लग रहा है, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, वरना नहीं कर सकते। फॉर्म को भर करके आप रख देना, 100 रुपये है, कोई बड़ी बात नहीं है। आप अगर लग रहा होगा हाँ 1 अगस्त को मेरा रिजल्ट आ जाएगा, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर देना, वरना ये लोग अलाउ नहीं करते हैं। सिलेक्शन के बाद भी आपको कैंसिल कर देंगे, ठीक है। प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो यार, अच्छे से आप चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन भी दबा देना। ऐसे वीडियोस आपको देखना चाहते हो तो हमको सब्सक्राइबर्स बढ़ाने हैं, अपने फ्रेंड्स वगैरह के ग्रुप में भी शेयर करो इन वीडियोस को। सैलरी और प्रमोशन के बारे में बात कर लेते हैं, तो देख लीजिए यहाँ पर अलग-अलग राज्यों के हिसाब से आपकी सैलरी बनती है। बेसिक पे, अलाउंसेस वगैरह हर एक चीज़ को जोड़ जाड़ करके जो आपकी सैलरी है वो यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। काट कुटा करके आपको कटवाना हो तो, तो आपके हाथ में ही सैलरी बनेगी, बट यहाँ पर नहीं कटाया जाए, आपकी मर्जी है, कोई इसके अंदर बहुत कटने वाला हिसाब नहीं होता है। तो 27,000 से 30,000 के बीच में आपकी सैलरी वेरी यहाँ पर कर रही है। अब इसके अंदर प्रमोशन को लेकर के या फिर आपकी जॉब के क्राइटेरिया को लेकर के थोड़ा सा डाउट रहता है, बता देता हूँ मैं। सबसे पहले प्रमोशन इसके अंदर बहुत अच्छा नहीं है, जिसको लग रहा होगा कि फ्यूचर देखे काम के हिसाब से, पैसे के हिसाब से है, पैसा आपका बढ़ता जाएगा। मैं कई लोगों को देखा हूँ जो कि सब इंस्पेक्टर लेवल तक से रिटायरमेंट किए हैं, एमटीएस से ज्वाइन किए थे, उस लेवल तक पहुंचे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है।
दूसरी बात यहाँ पर सोचने लायक ये है कि आपका जो नौकरी है वो किस तरीके का है, आपको थोड़ा सा मैं आइडिया देता हूँ। तो सरकारी नौकरी है ये सेंट्रल गवर्नमेंट की, और उसके सबसे निचले तबके की नौकरी है। इससे ऊपर होती है ट्वेल्थ पास वाली, उससे ऊपर होती है ग्रेजुएट वाली। तो इनका जो लक्ष्य होता है वो होता है कि ट्वेल्थ पास वाली नौकरी तक आप पहुंच जाए। कुछ इंटरनल एग्जामिनेशन देते हैं और एज आपका पूरा होता है, तीन साल सर्विस हो गई, पाँच साल सर्विस हो गई, एग्जाम दिया आपने, आपकी प्रमोशन हो जाती है। वो एक अच्छा तरीका है आपको आगे बढ़ने के लिए। एल्स सैलरी बढ़ेगी, प्रमोशन बहुत आपका ऐसा नहीं होगा कि काम आपका बहुत अच्छा हो जाएगा, बट स्टिल सरकारी नौकरी है आपकी, कोई भी बैंक हो सकता है, प्राइवेट हो जाए, बट ये आपकी सरकारी नौकरी ही है, कभी प्राइवेट नहीं हो सकती। ठीक है, सब कुछ हमने देख लिया और प्रमोशन के बारे में और सब कुछ क्राइटेरिया के बारे में। एग्जाम पैटर्न पे आ जाते हैं, कौन सी प्रोसेस से गुजर के आपकी नौकरी लगने वाली है। एक एग्जामिनेशन है प्रीलिम्स जैसा ही, उसके बाद एक स्किल टेस्ट है, फिजिकल टेस्ट जो आपको दिखाया बताया था ना, वो वही है, सबके लिए नहीं है, वो भी हवलदार के लिए है। One by three negative marking है सेशन टू के लिए, सेशन वन में नेगेटिव मार्किंग है ही नहीं। एग्जाम पैटर्न पे आ जाते हैं। देखिए तेरह भाषाओं में आपके पास अवेलेबल है, इन तेरह भाषाओं में से किसी भी भाषा में आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। मतलब फॉर्म आप भर रहे होगे, जब आपके पास ऑप्शन पूछेगा किस लैंग्वेज में आपको ये पेपर देना है, तो आप आसामी भी चुन सकते हो, मलयालम भी चुन सकते हो। यहाँ पे तेरह भाषाएं हैं, आप इन तेरह में से किसी में भी चुन सकते हो, हिंदी और इंग्लिश के अलावा। हिंदी इंग्लिश का ऑप्शन तो सबको ही मिलेगा और ये ऑप्शन आप एक्स्ट्रा चूज कर सकते हो। ठीक है, अब आपका पैटर्न देख लेते हैं। ये पैटर्न है आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी मैथ का बीस क्वेश्चन साठ नंबर, एक क्वेश्चन तीन नंबर का है। उसके बाद आपका रीजनिंग है बीस क्वेश्चन साठ नंबर, एक क्वेश्चन फिर तीन नंबर का है, और ये 45 मिनट मिलेगा आपको। ये पेपर दोनों सेशन वन सेशन टू एक साथ ही हो जाएगा। सबसे पहले सेशन वन खुलेगा, 45 मिनट के लिए आपको सॉल्व करना होगा, और यहाँ कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है रीजनिंग और मैथ के अंदर। उसके बाद आपका जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश, जिसके अंदर नेगेटिव मार्किंग कोई हो भी ना भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई जनरल अवेयरनेस थोड़ी तुक्का ही होगा फिर तो, आपको पता भी नहीं है कि यहाँ से श्रीलंका की दूरी क्या है, वही पूछा हुआ है, तो इतना भयंकर तुक्का थोड़ी ना कोई मारता है। तो ये बात है यहाँ पे आपका जनरल अवेयरनेस जो आपका इसके अंदर है, उसके अंदर तुक्का वैसे भी कोई नहीं लगाता है। इंग्लिश के अंदर थोड़ा बहुत लगा लेते हैं एरर स्पॉटिंग के अंदर, वरना इसके अंदर भी कोई नहीं लगाता है। पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन है, पचहत्तर पचहत्तर नंबर के यहाँ पे आपके, ठीक है, पाँच पाँच क्वेश्चन ज़्यादा है, और यही आपका है जिसमें नेगेटिव मार्किंग है, और मेरिट तो आपका ओवरऑल बनता है इसके अंदर। तो ये हो गया, आपने देख लिया पैटर्न, ऊपर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नीचे है। और ये फिजिकल टेस्ट जो आपको मैंने बताया था सोलह सौ मीटर चलना है, हवलदार वाले पोस्ट के लिए है, वो आपको चलना ही पड़ेगा, बस सिंपल, और कुछ भी क्राइटेरिया नहीं है। बुक के ऊपर आ जाते हैं, बेस्ट किताब है कौन सी इस नौकरी को क्रैक करने के लिए। देखिए आपको सिर्फ और सिर्फ SSC MTS ही दिमाग में चलता है, एमटीएस बनना है, तो इस किताब से अच्छी कोई किताब आपके पास है ही नहीं। ये आपकी बेस्ट गाइड है SSC MTS के लिए, मतलब इसके अंदर सारा का सारा सिलेबस, हर एक चीज़ इसके अंदर कवर्ड है प्रीवियस ईयर के पेपर के साथ। लेकिन आपको इसके साथ प्रीवियस ईयर पेपर एक लेना पड़ेगा, जैसे ये आपने ले लिया दस साल का, ये आपने ले लिया प्रैक्टिस करने के लिए, और ये आपने ले लिया अपना पढ़ाई करने के लिए। इनके साथ आप एक मॉक टेस्ट ले सकते हो, और इन तीनों को कॉम्बिनेशन में आकर के आप एग्जामिनेशन क्रैक कर जाओगे। यहाँ पर प्रैक्टिस ज़्यादा करना है, पढ़ाई के लिए बहुत कुछ नहीं है, पांच किताबें नहीं पढ़नी है, ये ये किताब मोर देन सफिशिएंट है, कॉन्सेप्ट इससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है। यही किताब आपको लेना है कॉन्सेप्ट के लिए। SSC MTS की तैयारी आप कर रहे होगे सिर्फ और सिर्फ तो।
मेरा पिछला वीडियो एसएससी सीजीएल पे था, अगर आपने वो वाली किताब ले ली है, एमटीएस का भी फॉर्म भर रहे हो, उससे इसकी तैयारी भी हो जाएगी। बस प्रैक्टिस के लिए आप फिर ये 10 साल का ये पेपर ले लेना और प्रैक्टिस कर लेना। या फिर मेरा मॉक टेस्ट आपने एसएससी का लिया होगा, Knower Nikhil डॉट इन पर आप चले जाइए, मेरे मॉक टेस्ट वहाँ पे अवेलेबल है, मात्र निन्यानवे रुपये में सारा एसएससी का मॉक टेस्ट आपको मिल जाएगा। एमटीएस भी होगा उसके अंदर, सीजीएल भी होगा। आप एक मॉक टेस्ट ले लीजिए, सारे एग्जामिनेशन का तैयारी उसके अंदर हो जाएगी एसएससी की, ठीक है। मॉक टेस्ट आपको सारे मिल जाएंगे। तो ये आपने किताब ले लिया और मॉक टेस्ट लगा लिया, आपका काम चल जाएगा, ठीक है। तो ये guide one of the best है। गाइड आपने ले ली, ये आपका ले लिया आपने एमटीएस वाला, लेकिन आपको एमटीएस का नहीं, आपको सीपीओ भी भरने लगते हो आप, आप सीएचएसएल भी भरते हो, सीजीएल भी भरते हो, नए नए ग्रेजुएट हो, तब आपको ये किताब नहीं परचेस करनी, तब आपको ये किताब परचेस करनी है जो कि रामबाण किताब है। और मैं चैलेंज करता हूँ, हर एसएससी के पेपर में 50% पेपर रिपीट होगा इन्हीं चार किताबों में से। ये किताब इंग्लिश में भी है और आपके पास यहाँ देख सकते हो हिंदी में भी अवेलेबल है। और इसके अंदर 67 ईयर, 73 ईयर्स आपका, 73 ईयर, 73 ईयर्स के पेपर्स दिए हुए हैं एसएससी के, डिफरेंट डिफरेंट एग्जामिनेशंस के। आप यहाँ पे अच्छे से चेक कर सकते हो। यहाँ पे सारे एग्जामिनेशंस आपके कवर्ड हैं, एमटीएस हो चाहे स्टीनो हो चाहे कुछ भी हो। तो आप किसी भी एसएससी के एमटीएस का या फिर किसी का भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे होगे ना आप, आपका काम इन किताबों से चली जाएगा। तो एसएससी अगर फोकस है तो आप इनको परचेस करना, ये ऊपर वाला रहने देना। एमटीएस है तो आप ये परचेस कर लेना। बता दिया मैंने सेल्फ स्टडी के लिए, और एक महीने पहले भी वीडियो जो बनाया था उसके अंदर भी मैंने चीज़ें बताई थी, और आप उस वीडियो को जरूर देख लेना, आप तैयारी करना चाहते हो बिना किसी कोचिंग के तो। उसके बाद आपको सिंगल किताब परचेस करना है भाई, एमटीएस के वाली गाइड नहीं चाहिए, सिंगल सिंगल चाहिए तो रीजनिंग के लिए आप ये ले लेना, एसएससी के लिए बहुत है रीजनिंग और आपका क्वांट के लिए इससे अच्छी कोई किताब ही नहीं है, बेस्ट किताब है ये। इंग्लिश के लिए दोनों ही किताबें आपके एसेंशियल इंग्लिश और ये ऑब्जेक्टिव दोनों अच्छी है, जो सस्ती हो ले लेना, दोनों एक टक्कर की किताबें हैं। आपका स्टैटिक के लिए जनरल नॉलेज ले लेना लूसेंट वाली, और आपका करंट अफेयर्स के लिए मैं पीडीएफ शायद दे दूंगा, तो आप उससे पढ़ाई कर सकते हो। सिलेबस पेज नंबर 18 से 20 में दिया हुआ है, ये आपका सिलेबस है, बहुत बेसिक सिलेबस है। कट ऑफ आप देख सकते हो 2023 का, डराने के लिए मैं दिखा रहा हूँ ताकि आप तैयारी अभी से स्टार्ट कर दो। कट ऑफ देख लो, इतना ज़्यादा कट ऑफ है, 147, 134 अनरिजर्व का, 133। अरे ईडब्ल्यूएस देख लो ना आप, एस सी एस टी का कट ऑफ नहीं पार कर पाओगे, देखो ना दो दो तीन तीन नंबर बस कम है, सीट्स इतनी कम थी, क्या करा जाएगा, इतना कम कट ऑफ गया था। ये कट ऑफ डेफिनेटली 10 नंबर आपका नीचे जाएगा मरे से मरे हालत में, तो बहुत ही अच्छा एक गुड न्यूज़ है आपके लिए। लेकिन आप इसके अंदर टॉपिक छोड़ के नहीं जा सकते हो, सारे टॉपिक करना है। कमेंट करोगे तो मैं एक स्ट्रेटजी वीडियो भी जरूर बना दूंगा SSC MTS के ऊपर। ये कट ऑफ SSC MTS 2023 का आपका 18 से 27 साल वाली जो पोस्ट है ना उसका है। एमटीएस के अलग अलग डिपार्टमेंट्स में, हवलदार वाला नहीं, हवलदार का आपका अलग से कट ऑफ, यहाँ देख लो आप लोग, हवलदार का कट ऑफ यहाँ पे अलग है, सेशन 1 का अलग, सेशन 2 का अलग, हवलदार का अलग कट ऑफ निकल रहा है। और ये आपका जो हो गया है, ये आपका ओवरऑल कट ऑफ एक ही कट ऑफ निकल रहा है बाकी अदर एमटीएस के पोस्ट के लिए, ठीक है। ये हो गया कट ऑफ भी हमने देख लिया, सब कुछ हमने देख लिया है। फॉर्म को भरना कैसे है, सबसे पहले आप नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करोगे, आर्टिकल मेरा खुलेगा, उसमें अप्लाई ऑनलाइन का लिंक लिखा होगा। आप जैसे उसको करोगे, नई वेबसाइट आ चुकी है, निक डॉट इन नहीं है, जी ओ वी डॉट इन है। एस सी जी एल वाले भी देख लें, यही तरीका है।
आपके सामने होगा O T A one time registration, आपको यूज़र नेम वगैरह मांग रहा होगा यहाँ पे, जो आपके पास होगा नहीं तो आपको अपना न्यू आईडी क्रिएट करनी पड़ेगी। न्यू आईडी करेंगे कैसे, वन टाइम रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके। यहाँ पर आपको अपनी डिटेल वगैरह सब डालना है, पासवर्ड बनाइए, सब कुछ क्लियर करिए, कंटिन्यू पे क्लिक करिए और आपका ओ टी ए, आपका ओ टी आर सॉरी हो जाएगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। आपको एक ऐसे रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, इसको आप नोट कर लेना, मैसेज के थ्रू भी आ जाएगा। उसके बाद आप लॉग आउट हो जाओगे, आप यहाँ पे बच्चे कन्फ्यूज हो जाते हैं, लॉग आउट हो जाओगे। उसके बाद आपको दोबारा लॉग इन करना है, अपने रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और पासवर्ड जो आपने नया चुना होगा वो डालना है। उसके बाद आपको साइन इन करना है। उसके बाद आपका पूरा प्रोसेस आएगा अच्छे खासा, पार्ट वन पार्ट टू पूरा आपको उस फॉर्म को भरना है, हर एक चीज़ को भर करके तब आप फॉर्म को सबमिट कर देना है, फीस पेमेंट करना है। फीमेल हो तो फीस पेमेंट करने की जरूरत ही नहीं है आप। तो बस ये था सिंपल आपका फॉर्म भरने का तरीका। इसके अंदर क्या एक ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, बिल्कुल सारे पोस्ट के लिए कर सकते हो। क्या डिफरेंट स्टेट से अप्लाई कर सकते हो, किसी भी राज्य से आप अपना एग्जाम सेंटर चुन लो, कहीं अप्लाई कर लो, कुछ भी हो सकता है। इसके अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी है, कहीं पर आपको पोस्टिंग दे देगा। क्या फाइनल ईयर के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं? हाँ भी ना भी, एक अगस्त तक अगर आप पास हो जाते हो तो कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते हैं। तो बस यही हो गया। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, यहाँ तक देखे हो आप वीडियो को तो सबसे पहले आप लोगों को thank you है जो लोग यहाँ तक देख रहे हैं इस वीडियो को। और आप लोग प्लीज़ यहाँ तक देखे हो तो फ़ायदा तो मिला ही होगा कुछ ना कुछ। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों से सब्सक्राइब करिएगा, पापा मम्मी किसी का भी फ़ोन में लेना उसे सब्सक्राइब कराओ, अपने दूसरे ग्रुप में डालो, किसी और टेलीग्राम ग्रुप में डालो, कहीं पर भी डालो इन वीडियोज़ को और शेयर करो। बस आप सबने देखा यहाँ।